नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका अपना विशाल मौर्य आज हम बात करेंगे BSNL के बारे में वो कंपनी जो सालों से हमारे घरों तक फोन और इंटरनेट पहुचा रही है लेकिन क्या आप जानते हैं? BSNL के पीछे कितनी सारी दिल्चस्प बातें छुपी हैं? इस वीडियो में हम जानेंगे BSNL से जुड़े 20 ऐसे रोचक तत्य जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुने होगे BSNL की स्थापना कब हुई? इसका पूरा नाम क्या है? कितने लोग काम करते हैं? और भी बहुत कुछ तो देर किस बात की? वीडियो को पूरा देखिए और जानिये BSNL के बारे में सब कुछ और हाँ, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा BSNL की कहानी शुरू हुई थी 15 सितंबर 2000 को BSNL का पूरा नाम है भारत संचार निगम लिमिटेड BSNL का हेड़कॉर्टर्स है हमारी राजधानी दिल्ली में लगभग 70,000 कर्मचारी BSNL के साथ जुड़े हुए है फॉन से लेकर इंटरनेट तक BSNL की सेवाएं पूरे भारत में फैली है BSNL का अनलिमिटेड डेटा प्लान लोगों का सबसे पसंदीदा है BSNL की इंटरनेट सेवाएं अपनी स्पीड और भरोसे के लिए जानी जाती है चाहे पहाड हो या मैदान, BSNL का नेटवरक लगभग हर जगह मौझूद है बिलकुल, BSNL के लेंडलाइन फोन आज भी सस्ते और भरोसे मन्द है BSNL के ब्रॉडबैंड प्लान्स में मिलता है हाई स्पीड और अनलिमिटेड डेटा जी हाँ, BSNL ने 4G सेवाएं शुरू कर दी हैं और 5G पर भी काम चल रहा है बिलकुल, BSNL की सेवाएं दुनिया भर में उपलब्ट है चिन्ता की कोई बात नहीं, BSNL की ग्राहक सेवा 2400 घंटे मौजूद है हाँ, BSNL समय समय पर नए प्लान्स और आनफर्स लेकर आता रहता है जी हाँ, BSNL के पास अपना मोबाइल आप और आनलाइन रिचार्ट सुविधाएं हैं बिल्कुल, BSNL ग्रामीन क्षेत्रों में भी अपनी सेवाएं प्रदान करता है हाँ, BSNL कई सरकारी योजनाओं का महत्वपोर्ण हिस्सा है BSNL भविश्य में और भी उन्नत और बहतरीन सेवाएं लाने वाला है जियो, एर्टेल और वोडापोन ये हैं BSNL के मुख्य प्रतियों की BSNL के पास भारत का सबसे बड़ा लैंड लाइन नेटवर्क है तो दोस्तों, ये थे BSNL से जुड़े 20 मज़ेदार तक थी मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने BSNL के बारे में बहुत कुछ नया सीखा होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे लायक और शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना न भूले ताकि आपको ऐसी ही और भी रोचक जानकारी मिलती रहे हमें कमेंट में बताएं कि आपको कौन सा तथ्य सबसे ज्यादा रोचक लगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद